बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग सब? आई होप आप लोग सब ठीक ठाक होंगे जी। हम भी अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक ठाक। और जी ये है सुबह का टाइम, अम्मी मेरी बना रही थी जी गर्मा गर्म पराठे बना रही थी हम लोगों के लिए। और बाकी यहाँ पर जो है ना रात में छोलों का सालन बनाया था और कुछ पूरियाँ भी बनाई थी अम्मी ने, क्योंकि जब भी हमारे घर में छोलों का सालन बनता है तो लाजमी तौर पे हमारे घर में पूरियाँ बनती हैं। वैसे अम्मी के घर में तो डेली ही बनती हैं क्योंकि यहाँ पर सब शौक़ से खाते हैं। और यहाँ पे बनाया था अम्मी ने जी आम का मिल्क शेक, यानी कि मैंगो मिल्क शेक बनाया था। तो बस हमारे यहाँ होता यही है कि हम लोग जो है ना पराठे के साथ में मिल्क शेक जो होता है ना मतलब वो एंजॉय करते हैं। और अच्छा यहाँ पे मैं आ जाती हूँ एक मज़ेदार से रेसिपी की तरफ जो मैं ख़ुद बनाऊँगी। तो यहाँ मैं बनाने लगी थी जी मज़ेदार सी नान खटाइयाँ। अच्छा यहाँ मैंने जो है ना एक कप जो है ना घी ले लिया था, ये मेरे पास देसी घी था। और इसके अलावा जो है ना आप चाहें तो उसको घर वाला घी मतलब जो हमारे घरों में यूज़ होता है आम घी, वो भी आप ले सकते हैं, लेकिन मेरे पास रखा हुआ तो इसलिए मैंने ले लिया, अगर नहीं रखा होता तो ज़ाहिर सी बात है मैं घर के घी से ही बनाती। तो यहाँ पे मैंने एक कप ले लिया था घी और इसके अलावा जो है यहाँ पे मैंने चीनी को ब्लेंड कर लिया था, तकरीबन एक कप के बराबर ही ये चीनी है। अच्छा क्वांटिटी में आप अगर आप इसकी परफेक्ट नहीं रखेंगे तो आपकी जो है ना नान खटाइयाँ ख़राब भी हो सकती हैं। बेकिंग में होता यही है कि क्वांटिटी परफेक्ट होनी चाहिए, तो इसलिए मेजरमेंट का कप मैं लाजमी तौर पे यूज़ करती हूँ, क्योंकि इससे हमारी क्वांटिटी होती है ना बिल्कुल बरकरार रहती है और हमारी चीज़ भी ख़राब होने से बच जाती है। तो यहाँ बस मैंने देखें एक कप घी लिया है और एक कप ही मैं इसके अंदर चीनी लूँगी। अच्छा देसी घी मेरे पास थोड़ा था तो इसलिए मैंने थोड़ा सा ना घर वाला घी भी ऐड कर लिया था, तो ये बराबर पूरा एक, एक कप हो चुका था। अच्छा यहाँ पे देखें चीनी को ब्लेंड करके यूज़ करना है। अगर आप इसमें साबुत चीनी ऐड करेंगे तो फिर ना हम मुंह में ना ऐसे मतलब क्रिस्पी क्रिस्पी सी वो आएगी, चीनी की जो आती है ना बाइट्स आते हैं वो आएंगी, तो इसलिए आप कोशिश करें कि आप इसको चीनी को ब्लेंड कर लें। अच्छा घी और चीनी को मैं अच्छे से जो है ना फेंट लूँगी। और यहाँ पे मैंने आधा कप जो है ना बेसन ले लिया है और यहाँ पर ये देखें बेसन को और ये घी और चीनी को जो है ना अच्छे से जो है ना मैं यानी कि ना मिक्स कर लूँगी। अच्छा सारी चीज़ों को है ना जितने भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं सबको जो है आपने अच्छे से छान लेना है। और यहाँ पर ये देखें तीनों चीज़ों को मैंने मिक्स किया। अब यहाँ पे जो है ना मैं बेकिंग पाउडर लूँगी, तकरीबन वन टेबल स्पून के बराबर लूँगी बेकिंग पाउडर। इससे हमारी बहुत अच्छी मज़ेदार से नान खटाइयाँ फूल के तब बन के तैयार होंगी। तो बस यहाँ पे मैंने बेकिंग पाउडर भी ऐड कर दिया हैगा। और यहाँ पे बेकिंग पाउडर को आप छाने ना छाने कोई मसला नहीं है, लेकिन जो है ना मैदा और आपने बेसन को लाजमी तौर पे छानना होगा, क्योंकि अगर अगर आप नहीं छानेंगे ना तो मतलब ये कि ना वो गुठ उसमें ना गुठलियाँ सी होती हैं मोटी मोटी सी ना, तो वो फिर अच्छे से वो नहीं होती हैं, डिज़ोल्व नहीं होती हैं इसके अंदर। तो आप कोशिश करें कि ना मतलब आप इसको छान कर ही यूज़ करें। अच्छा दो चम तीन चम्मच के बराबर जो है ना मैंने वन तीन टेबल स्पून मैंने इसके अंदर सूजी भी ऐड करी है।
और ये बहुत आसानी से बन के तैयार हो जाती है। बस इस सारी चीज़ों को मैंने जो है अच्छे से आटा इसका गूँध लिया था, मुक्की वगैरह कुछ नहीं लगानी है, नॉर्मल सा बस हमें इसको एक साइड जमा कर लेना है। और इस तरह से आटा आप देख सकते हैं कि ये इस तरह से ये तैयार हुआ है हमारा आटा। अच्छा, अब इस तरह से बना के छोटी छोटी नान खटाइयाँ बना के और मतलब इस तरह से अब इसको अंडा लगा दिया है मैंने इस पर अंडे की जर्दी। अच्छा, मैं पतीले में बनाऊंगी तो मेरे पास ओवन तो है ही नहीं है, तो यहाँ मैंने पतीला ले लिया है, उसके अंदर एक पतीली जो है ना घर की ऊंधी कर दी है और ना उल्टी करके रख दी है मतलब, और नान खटाइयों की जो प्लेट है ना मैंने ऊपर रख दी है और भारी चीज़ रख दी है इसके ऊपर कोई तकरीबन आधी घंटा में ये आपकी नान खटाइयाँ बन के रेडी हो जाएंगी। यहाँ देखिए बाकी दूसरा बेच मैंने इस तरह से तैयार कर लिया है। जब वो पहली वाली बन के निकल जाएंगी तो दूसरा बेच में फिर ट्रे में सेट करके उस पर अंडा वगैरह लगा के ये देखें ज़रा आधी घंटा में हमारी मज़ेदार सी नान खटाइयाँ बन के रेडी हो गई थी। और ये इतनी गर्म हो रही थी कि मतलब हाथ तो लगाया ही नहीं जा रहा था, इसकी इसीलिए मैं इसको ना छुरी से निकाल रही थी। अच्छा, ये गरम गरम इतनी मज़े की लगती है ना कि आपका दिल करेगा आप इसको सारी ही खा जाएं। बहुत मज़ेदार बन के तैयार हुई थी। मेरे घर में मेरे अब्बू को, भाइयों को, सबको बहुत पसंद आई थी। और नेक्स्ट डे भी यही फरमाइश चल रही थी कि दोबारा से वही नान खटाई बनाई जाए जो कल बनाई थी। तो अच्छा, यहाँ पे ये देखिए आप उसका कलर के ऊपर मत जाइएगा, इसकी हमेशा नीचे से बन के तैयार होती है। हल्की हल्की सी नीचे से ये ब्राउन हो जाए ना तो आप ये देखें ये ब्राउन टाइप का हो गया है, तो समझ जाएँ कि हमारी नान खटाइयाँ तैयार हो गई हैं। और बाकी यहाँ देखें यहाँ पे ना कुछ मैंने साइड में अलग निकाल ली हैं और बाकी अलग निकाल के रख दूँगी मैं। और बाकी अब दूसरा वाला जो बैच मैंने रेडी किया है ना, अब वो इस तरह से देखें मैं रख दूँगी। आप लोग भी घर में बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत मज़ेदार बन के तैयार होती हैं। तो बस इसी तरह से हमने आज की चाय जो है नान खटाई के साथ ही इंजॉय की। आप लोग भी इस तरह से घर में बना के नान खटाइयों को रेडी कर सकते हैं। और यहाँ भी बन रही थी शाम में माश की दाल बन रही थी। तो अच्छा, यहाँ पे ये लोग डिफरेंट तरीके से बनाते हैं, मैं थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से बनाती हूँ। अच्छा, ये लोग बॉयल करके बनाते हैं माश की दाल को अम्मी के घर वाले, और मैं जो है ना बग़ैर बॉयल करे हुए बनाती हूँ। लेकिन हर हर घर का अपना टाइम वो मतलब होता है, खाना पकाने का सेटअप अलग होता है। अच्छा, ये माश की दाल को बस इन लोगों ने बना लिया था और यहाँ पे जो भगार लगना रह गया था। और यहाँ पे गर्मी इतनी ज़्यादा शदीद हो रही थी कि बस मेरा दिल कर रहा था कि मैं बाहर ही निकल के बैठ जाऊँ। अम्मी भी बच्चों को लेके बाहर ही बैठ गई थी क्योंकि घर में लोग इतना ज़्यादा परेशान हो रहे थे। हालांकि घर में लाइट वगैरह हैगी, सोलर सिस्टम लगा हुआ है, लेकिन उसके बाद तो बच्चों का बच्चों का तो आप लोग को पता ही है कि कुछ भी कर लो उनको गर्मी जो है ना बर्दाश्त नहीं होती है। और यहाँ दो दिन मेरी वीडियो इसलिए नहीं आ पाई क्योंकि दो दिन से मेरी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब हैगी ना कि आज भी यकीन करें हिम्मत नहीं हो रही थी वीडियो अपलोड करने की। लेकिन बस फिर भी मैंने नहीं, मैंने सोचा नहीं, मुझे जो है ना लाज़मी तौर पे वीडियो अपलोड करनी है। तो बस यहाँ पे दो दिन तो बिल्कुल ही नहीं कर पाई। हालांकि नेट का भी कुछ इशू था, यहाँ पे वीडियो अपलोडिंग का थोड़ा सा मसला चल रहा है, नेट बहुत स्लो चलता है यहाँ पे, और कुछ तबीयत भी ख़राब बहुत हो रही थी। इसलिए <clears throat> आप लोग प्लीज़ मेरे लिए दुआ कीजिए क्योंकि मेरा जो सर का दर्द है ना आज चौथा दिन हो गया है, बिल्कुल भी नहीं ख़त्म हो रहा है। सर में बहुत ज़्यादा शदीद दर्द है। आप लोग दुआ करें कि मैं जल्दी से ठीक हो जाऊँ और मज़ेदार अच्छी अच्छी सी वीडियो जो है ना अपलोड कर सकूँ। और वैसे मेरी आवाज़ से आप लोग को पता चल ही रहा होगा कि तबीयत कुछ ठीक नहीं है।
बस ये नेक्स्ट डे का क्लिप है और जा रहे थे हम लोग जी खाला के घर पे जा रही थी, तो बस मैंने अपने कपड़े वगैरह आयरन कर लिए थे। और बाकी ये मैंने ये भी मेरा नया ही सूट हैगा, बस इसी पीछे लग रखा हुआ था। असल में इसको मैं अभी नया ही स्टिच करवाया है मैंने, पहनने में नहीं आ रहा था, याद भी नहीं रहा था कि मैंने कोई नया सूट भी सिलवाया है। तो बस ये वाला हाथ लगा तो बस मैंने यही वाला अम्मी के घर पे ले आई थी और जो है ना यही वाला बस मैंने स्टिच वगैरह कर लिया है, बच्चों को भी रेडी कर दिया है और हम लोग जी जाने लगे थे अपने खाला के घर पे। अच्छा, फ़हाद ने नई नई साइकिल चलाना सीखी है तो वो मुझे अंदर से पकड़ कर लेकर आए, मम्मा एक चीज़ दिखाता हूँ, एक चीज़ दिखाता हूँ। मैंने बोला क्या? बोले देखिए मुझे साइकिल चलानी आ गई है। वैसे तो छोटी मोटी साइकिल तो बच्चे चला ही लेते हैं, लेकिन जब बच्चे कोई बड़ी चीज़ अचीव करते हैं ना तो मतलब वो ज़्यादा ही खुश होते हैं कि हमने ये चीज़ करना सीख ली है। तो मुझे बुला के लेके गए बाहर गली में कि मुझे देखें मैं साइकिल चलाऊँगा। तो मैंने भी खैर उनको देखा तो माशाल्लाह से चलाने लगे थे साइकिल। और यहाँ पे बैठ के छील रही थी अम्मी, लहसुन छील रही थी और साथ में अपनी हम लोग चाय भी इंजॉय कर रहे थे। अच्छा, अम्मी के हाथ की मज़ेदार सी रेसिपी आज आप लोग के साथ मैं शेयर करूँगी, सब्ज़ी की रेसिपी है। ये इतनी मज़ेदार बन के तैयार होती है ना कि आप लोग भी अगर इस रेसिपी से बनाएंगे, जो भी आपके घर में सब्ज़ी नहीं खाता वो भी खाना सीख जाएगा, यकीन करें। अम्मी ने जो है ग्वार की फलियाँ ले ली थी, अभी ये सीज़न में भी हैं और बहुत अच्छी आ रही हैं कच्ची कच्ची। तो यहाँ पे अम्मी ने थोड़ी सी ही खैर बनाई थी क्योंकि अम्मी के घर में कोई भी नहीं खाता है इसको ना, तो एक पाव के करीब ही थी। अम्मी ने इसको बॉयल कर लिया है और इसके अंदर आधा दही ऐड कर दिया है, तकरीबन आधा पाव के करीब दही आप इसके अंदर ऐड कर दें, लेकिन अम्मी के पास बहुत थोड़ा सा दही था, उन्होंने फ़िलहाल यही ऐड कर दिया था। अच्छा, इसमें एक चम्मच हल्दी जाएगी, एक चम्मच पिसी हुई मिर्चें जाएंगी, एक चम्मच कुटी हुई मिर्चें जाएंगी और पिसा हुआ धनिया जाएगा और नमक जाएगा, अदरक लहसुन का पेस्ट जाएगा। ये सारी चीज़ों को मिला के अम्मी ने जो है ना इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है हाथों की मदद से। अब ये मिक्स कर ये तैयार है, ये डन है, बस इसको मसाले के साथ हल्का सा फ्राई करना है। अम्मी ने दूसरी तरफ तेल गरम कर दिया है, सरसों का तेल। मसलना देख लें आप, इस तरह से आप इसको मसल सकते हैं हाथों से। ये देखें ज़रा, तेल गरम करके अम्मी ने इसके अंदर ज़ीरा और लहसुन का भगार दे दिया है। अब जो है ना अम्मी ये फलियाँ जो है ना इसके अंदर ऐड कर देंगी। और वीडियो बनाते बनाते हमारी लाइट भी ऑफ हो गई थी और मज़े की बात यह है कि मेरे कैमरे की भी लाइट नहीं जल रही थी, बड़ी मुश्किल से सोलर वाली लाइट के अंदर ये वीडियो बनी है। लेकिन यह खैर अंधेरे वाली वीडियो बहुत थोड़ी सी है, अभी रोशनी आ जाती है तो भी मज़ेदार आपको रेसिपी भी देखने को मिलेगी। वीडियो को स्किप नहीं करना है, बहुत मज़ेदार रेसिपी है। अच्छा, यहाँ पे अम्मी ने देखें फलियाँ तो ऐड कर दी हैं और हमारी लाइट भी आ चुकी थी देखें, और अच्छे से इसको भून लिया था पाँच मिनट के लिए। बस ये पाँच मिनट तक इसको भूना और ये हमारी मज़ेदार सी फलियाँ तैयार हो गई थी। और ये फली बनने के बाद यकीन करें चावल भी हमारे घर में बने थे क्योंकि अच्छा यहाँ पे अम्मी जो है ना स्मोक दे देंगी, स्मोक दे देंगी। इससे स्मोक से इतना मज़े का फ्लेवर आया था ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। मैं आपको शायद मेरी बात पे यकीन भी ना आए, आप खुद ही बना के ट्राई कीजिए, ये बहुत मज़ेदार बनती है। मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। यहाँ पे ये देखें ज़रा, एक हरी मिर्चें भी रख दी थी अम्मी ने क्योंकि हरी मिर्चों के साथ ये बहुत मज़ेदार लगती है।
और यहाँ पे आप लोग ख़ुद बना के ट्राई करेंगे तो I think आपको अंदाज़ा हो जाएगा। वैसे देखें चावल भी हमारे घर में बने थे, लेकिन जो है ना सबने इस सब्ज़ी को ही खाया, बल्कि नेक्स्ट डे भी यही हो रहा था कि ये सब्ज़ी जो है ना बहुत मज़ेदार बनी थी। हमारी अब इस हमारे जो घर के मेन्यू में ये वाली सब्ज़ी ज़रूर ऐड होनी चाहिए क्योंकि बनी इतनी मज़ेदार थी। और बाकी यहाँ पे कुछ बस चावल खाए, कुछ सब्ज़ी खाई, इस तरह से बस हम लोगों ने डिनर एंजॉय किया। छत पे बैठ कर ही खाना खा रहे थे क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी ना, इसलिए गर्मी बहुत शदीद हो रही थी कि नीचे तो बैठ के खाना खाया ही नहीं जा रहा था। बस छत पे ही हम लोग ले आए थे खाना, छत पर ही हम लोगों ने खाने को इंजॉय किया। चावल भी मटर आलू के बने हुए थे। और बाकी यहाँ मैंने अपना बिस्तर दूसरी जगह सेट कर लिया है क्योंकि मेरी तबीयत तीन चार दिन से बिल्कुल भी सेट नहीं हो रही है। और बस मैंने सोचा आज मैं तख़्त पे सोऊंगी क्योंकि मेरी कमर में भी बहुत पेन था और अंदर वाला जो रूम है ना गर्म होता है वो, और ये वाले रूम में बहुत अच्छी हवा आती है। और यहाँ फ़हद ने अपना बिस्तर लगा लिया था, बाकी अम्मी लोग उन लोगों ने नीचे लगा लिया था अपना बिस्तर, और यहाँ बेड पलंग पर जो है ना मैंने सोना था। तो बस यहाँ पे हम लोग का बिस्तर हो चुका था रेडी। और यहाँ पे इतना कमरा ठंडा हो गया था ये वाला रात में, क्योंकि ये हमारा जो घर है ना ये ना वेस्ट ओपन हैगा, तो यहाँ से बहुत अच्छी हवा आती है। और बाकी ये सुबह का टाइम हैगा और अम्मी ने जो है ना पापे, मैंने पापे का बोला था, मैंने कहा बस मुझे पापे खाने हैं, कोई हैवी खाने का मूड नहीं है, क्योंकि जब आप बीमार हो ना तो आपको कुछ भी अच्छा नहीं लगता हैगा। तो बस दिल करता है आप कोई लाइट सा ही खा लें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और यहाँ पे बस अम्मी, अच्छा अच्छा मैं एक रेसिपी आपको और दूँगी। आज का vlog जो है ना रेसिपी vlog भी है। अम्मी मज़ेदार बनाया अम्मी ने kulfi फालूदा, जो इतना मज़ेदार बन के तैयार हुआ था, ये बहुत मज़े का बना था। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि अम्मी ने वन के जी दूध ले लिया है, इस तकरीबन डेढ़ किलो दूध ले लिया था। इसको पका पका के तकरीबन अम्मी ने जो है ना तीन पाव या एक किलो के करीब कर लिया था। तकरीबन एक से डेढ़ घंटा ये दूध पका है। पक पक के पकने के बाद अम्मी ने इसके अंदर चीनी ऐड कर दी, छोटी इलायची के जो दाने हैं ना ये ऐड करने हैं, ग्रीन वाला पार्ट हटा देना है और ये जो ब्लैक वाला पार्ट है ना इसको ये बारीक कूट के ना इसके अंदर ऐड कर दें। अम्मी इतना मज़ेदार kulfi फालूदा बनाती हैं कि मतलब हमने बचपन में खाया करते थे, क्योंकि हमारी अम्मी बचपन से हम लोग को ना ये अच्छे वाले माल खिलाती हुई आई हैं, तो हम लोग को अभी तक वही आदत है। तो बस यहाँ पे देखें अच्छी इलायची के दाने ऐड कर दिए हैं। अच्छा यहाँ पे अम्मी ने तीन पीस डबल रोटी के ले लिए थे, इसको पानी में भिगोया और जो है ना यहाँ पर ये देखें ज़रा अम्मी इसको अच्छे से हल करके और इसको अच्छे से जो है ना पानी इसका सारा मॉइस्चर जो होगा ना वो साइड में कर देंगी। ये देखें इस तरह से इसको दबा दबा के प्रेस करना है और सारा मॉइस्चर यानी कि पानी जो है ना सब हटा देंगी। और यहाँ पे देखें डबल रोटी को इस तरह से पानी अम्मी ने निचोड़ कर इसके अंदर प्रेस कर कर के अम्मी ने सारा पानी साइड कर दिया है और दूध के अंदर हल कर देंगी। तकरीबन ये डबल रोटी जाने के बाद 10 मिनट तक, तक अम्मी ने इसको हल्की आंच पे पकाया था ताकि डबल रोटी और दूध अच्छे से पक के यकजान हो जाए। और अच्छा साइड में अम्मी ने कॉर्नफ्लावर ऐड रखा था पानी में भिगो के कॉर्नफ्लावर अम्मी ने कॉर्नफ्लावर अम्मी ने तकरीबन डबल रोटी पकने के दस मिनट बाद इसके अंदर ऐड कर दिया है। अम्मी ने आज मुझे kulfi फालूदा बनाना सिखाया, इंशाल्लाह मैं भी घर पे जाके ट्राई करूँगी कि मतलब कैसा बनता है, लेकिन यहाँ पे बहुत मज़े का बना था। और यहाँ पे ये देखने ज़रा कॉर्नफ्लावर पका डालने के बाद भी अम्मी ने पाँच मिनट तक इसको पकाया और चम्मच चलाती रही ताकि जो है ना नीचे से ये चहटे ना। अब यहाँ दूध हमारा कुछ ठंडा हो गया था ये वाला, और अम्मी ने थोड़ा सा सा खोया, तकरीबन एक पाव के करीब इसमें खोया जाएगा। खोए के साथ इसको अम्मी ने ब्लेंडर कर लिया था। ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं था, तकरीबन ये आधी घंटा के बाद का क्लिप हैगा, क्योंकि अभी भी इसमें से तक तकरीबन धुआं निकल ही रहा है। लेकिन हमें लाइट जाने का डर था कि लाइट ना चली जाए, तो इसलिए हमें हमें बस इसी धुआंधार दूध के साथ ही इसको ब्लेंड करना पड़ा। तो बस यहाँ पे क्योंकि लाइटें भी बड़ी जा रही हैं गर्मी की वजह से। अच्छा यहाँ देखें ब्लेंड होने के बाद ये थोड़ा सा थिक भी हो गया था। और यहाँ पे अच्छा मैं एक बात और बता दूँ, अगर आपको आ, मतलब कॉर्नफ्लावर जो है ना मतलब आप इसके अंदर कम लगे ना, अगर आपका ये दूध ज़्यादा गाढ़ा ना हो तो आप आप इसके अंदर एक चम्मच कॉर्नफ्लावर और ऐड कर सकते और ऐड कर सकते हैं इसको, मतलब पका सकते हैं कॉर्नफ्लावर ऐड करने के बाद। यहाँ पे देखें अम्मी ने एक चम्मच और कॉर्नफ्लावर ऐड किया और इसको जो है ना अच्छे से पका लिया था, क्योंकि अम्मी मुझे अम्मी को लग रहा था कि ये मतलब अभी भी थिन ही है, थिक नहीं है। अच्छा लाल बस हमारा ये जो है बन गया था, बस एक दो मिनट ही पकाना है। ब्लेंडर करने के बाद इसको एक दो मिनट ही पकाना है। ये देखें कितनी अच्छी कंसिस्टेंसी हो गई है इसकी, और ये गाढ़ा भी काफ़ी हद तक हो चुका था। अम्मी इसके अंदर बादामों को जो है ना कूट के एक पैकेट तो अभी ऐड कर देंगी और एक पैकेट जो है ना इसको डिश डिश में निकालने के बाद ऐड करेंगी सर्विंग के टाइम। ये देखें ज़रा, बादाम ऐड करने के बाद जितने भी आपके पास लवाज़मात हैं ना, मतलब बादाम, पिस्ते, काजू वगैरह जो भी आप इसके अंदर ऐड करना चाहें कर सकते हैं। जितना गुड़ डालेंगे ये उतना ही मीठा होगा। तो अम्मी ने खैर यहाँ पे जितना मतलब उनके उनके पास बादाम ही थी तो बादाम ही उनके उन्होंने ऐड कर दी। मेरी जो रेसिपियाँ होती हैं ना मेरे vlog में, वो मतलब low budget recipe होती है कि मतलब आप लोग जो मतलब मिडिल क्लास लोग हैं वो लोग भी इसको आसानी से बना के रेडी कर सकते हैं बहुत, और कोई एफ़र्ट नहीं करनी पड़ती, घर की चीज़ों से ये तैयार हो जाता है। और इसके अंदर केवड़ा एसन भी ज़रूर ऐड कीजिएगा, कि केवड़ा एसन से ना इसके अंदर बहुत अच्छी कमाल की खुशबू हो जाती है। लास्ट में बिल्कुल ऐड कीजिएगा केवड़ा एसन के एक दो कतरे। बस इसको डिशों में निकालने के बाद हमने इसको फ्रीज़र कर दिया था फ्रिज में। तकरीबन ये एक से डेढ़ दिन लगा था इसको मतलब मतलब फालूदा को डीफ्रीज़र होने में। और बाकी यहाँ पे हम लोग जी रात का टाइम, शाम दोपहर का टाइम था, फालूदा वगैरह तो मैंने बना लिया था। ताया ताया के घर पे बुला रहे थे मुझे, ताई बुला रही थी मुझे, क्योंकि वो भी अकेली रहती हैं, उनका भी दिल नहीं लगता है, तो वो मुझे जब मैं यहाँ आती हूँ ना तो वो मुझे बुला लेती हैं। तो बस मेरी सिस्टर भी आई हुई थी वहाँ पर, तो बस हम लोग वहाँ चले गए थे। और यहाँ पे मेरी तबीयत जो है ना यहाँ से ख़राब होना स्टार्ट हुई थी, क्योंकि यहाँ पे तो मैं बिल्कुल सही सलामत गई थी, लेकिन शदीद लू लग गई थी मुझे, और फ़हद को भी तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी, क्योंकि मुझे आइडिया नहीं था कि इतनी शदीद धूप में मेरे साथ होगा ऐसा, कि मुझे सर ही सर में इतना शदीद पेन हो रहा था ना।
कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ कि बस ऐसा लग रहा था कि बस मेरी जो लू लग गई है। और यहाँ पे ये देखें ज़रा फ़हद के भी वो बुरा हाल था कि उन्होंने इन्होंने भी उल्टियाँ कर करके वॉमिट इतनी ज़्यादा इनको हो रही थी, सर का दर्द इनका भी नहीं जा रहा था, मेरा भी नहीं जा रहा था, बिल्कुल सुस्त हो गए थे फ़हद भी। तो बस यहाँ पे मौसम खैर शाम का टाइम तो अच्छा हो गया था। और यहाँ पे ये देखें ज़रा बादल भी काफ़ी हद तक होते हैं, लेकिन दोपहर बड़ी गर्म होती है, शाम में रात में फिर बहुत अच्छा मौसम हो जाता है। और यह है कि ना ठंडी हवा चलने लगती है, लेकिन दोपहर जो है ना आजकल बहुत ज़्यादा हीट स्ट्रोक चल रहा है। हम लोगों से तो देखें बिल्कुल भी बर्दाश्त ही नहीं हो पा रहा है, बहुत ज़्यादा लू लग गई थी हम लोगों को। और जी बस यहाँ पे मेरी कज़न वगैरह भी आई हुई थी खाला के घर पर ही, तो बस सारे जमा होते हैं एक साथ ही, तो मज़ा भी आता है, इंजॉयमेंट भी होती है। और खाला की छत पे भी काफ़ी टाइम बाद आई थी यहाँ पर। तो बस आज की छोटी सी वीडियो मेरी यहीं तक थी। I hope आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आ जाए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलती हूँ बहुत जल्द एक न्यू वीडियो के साथ। सो जब तक के लिए जी thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।